क्वेश्चन नंबर 50 कहता है A B and C are partner firm sharing profit ratio two to one, however C guarantee minimum amount 10,000। C को गारंटी दिया गया, तो यहाँ पे तीन पार्टनर है फिर से, ए बी और सी, और सी को बोला गया भाई आपको 10,000 से तो कम किसी हालात में नहीं मिलेंगे every year. Any deficiency arising, तो डेफिशिएंसी अगर आपको कोई कम पड़ता है तो amount should be meet by B. अगर कुछ भी कमी पड़ेगी ना तो आपको कौन देगा, बी देगा। तो ये बड़ा आसान हो जाता है क्योंकि हमें कोई रेशो की चिंता ही नहीं होती इसमें, तो बी देगा। और the profit year two year, profit for the two year ended, आपको 2 साल के प्रॉफिट दे रखे हैं, एक दे रखा है आपको 2015 का और एक दे रखा है 2016 का, और रिस्पेक्टिवली प्रॉफिट एंड लॉस। तो हमें दो बार प्रॉफिट एंड लॉस बनाना पड़ेगा। अब इस क्वेश्चन को हम कैसे कर सकते हैं, या तो सिंपल है आप दो बार प्रॉफिट एंड लॉस बना लीजिए, या फिर आप क्या कर सकते हैं कि एक बार मर्ज करके भी, लेकिन 2 साल का दे रखा है तो बेटर ये रहेगा मैं दो बार प्रॉफिट एंड लॉस बना के दिखा देता हूं इसको। तो फर्स्ट ईयर का प्रॉफिट एंड लॉस है, तो फर्स्ट ईयर की मैं बात करूं तो फर्स्ट ईयर कौन सा है, देखिए आपके क्वेश्चन में, फर्स्ट ईयर जो क्वेश्चन में है वो है 2015। तो मैं 2015 के लिए पहले काम कर रहा हूं, ठीक है, मैं यहां लिख देता हूं 2015। तो भाई अब 2015 में तो 40,000 है, इनका रेशियो क्या था 2 टू 1। अब हम पहले बांट देते हैं ए बी और सी, ये 15 के लिए कर रहा हूं मैं सिर्फ, ये ध्यान रखना। तो अगर मैं इसका प्रॉफिट 40,000 बांटू तो 5 16,000 16,000 इस रेशियो में बांट दिया मैंने 40 को, और 8,000। तो ध्यान से देखो इसको सी को मिला 8,000 रुपए रेशियो के अकॉर्डिंग, लेकिन मैंने प्रॉमिस किया था आपको मिलेगा 10,000, किसने, बी ने, तो कितने कम पड़ गए इसमें 2,000 प्लस कर देंगे, है ना, और यहाँ पे 2,000 माइनस कर देंगे। क्लियर। तो अब प्रॉफिट क्या आ जाएगा इसका 16,000, इसका क्या आ जाएगा 14,000, 14 के कर देता हूं, ठीक है, इसका आ जाएगा आपका 10,000। First case complete, clear. इसको एक बार नोट करिए, नीचे टोटलिंग रहेगा ना आपका 40,000 और इसका टोटल हो गया 40,000, ठीक है, ये टोटल रहेगा ही रहेगा। <clears throat> फर्स्ट केस समझ में आया, आप कर लेंगे, बाकी वीडियो तो है ही, आप पॉज करके भी रिकॉर्ड कर लेंगे। अब मैं इसी को सेकंड केस को करता हूं कि 60,000 रिस्पेक्टिवली, अगर 60,000 हो तो क्या होगा। चलिए सिक्सटी थाउजेंड होगा तो प्रॉफिट बटेगा चौबीस हजार, इसको मिलेगा चौबीस हजार, इसको मिलेगा बारह हजार, है ना। तो आप ध्यानपूर्वक देखिए इसको, हमने सी को मिनिमम गारंटी कितने दिए थे, दस हजार। तो अब ऐसा नहीं करना दो हजार इसे छीन लेंगे हम, ऐसा नहीं होगा। अब बारह मिल गए तो बस गारंटी का क्वेश्चन नहीं है, नॉर्मल क्वेश्चन है, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया तो इस तरीके से रहेगा हमारा, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन हो गया। देखो यहाँ आंसर में है ना 2012-13 दे रखा है, जिनके पास असाइनमेंट है तो बाकी ये करेक्ट कर लेना, ठीक है हमारा। चलिए <clears throat> एक बार नोट कर लीजिए फटाफट, फिर हम इसको आगे लेके चलेंगे। आज सारे डाउट को मैं खत्म ही करूं इसको, क्योंकि पेंडिंग रखना नहीं है अब इस चैप्टर को ज्यादा। हाँ जी, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 52 पे। पढ़ाई कर रहे हैं ना आप सब, पढ़ते रहना चाहिए, अच्छी बात है। साफ साफ नोटिंग करना है आपने, बिल्कुल सुंदर सुंदर राइटिंग में। 51 कहता है ए और बी पार्टनर है यहाँ पे, ठीक है जी, ए और बी पार्टनर है। रेशियो थ्री इज टू टू है, three is to two. C was admit one six share के लिए, सी को एडमिट कर दिया यहाँ पे वन सिक्स शेयर प्रॉफिट के लिए, which was minimum guarantee rupees ten thousand. और सी को मैंने ना यहाँ पे वन सिक्स के लिए लेके आया हूं, जिसका गारंटी क्या है हमारा टेन थाउजेंड रुपीज, जिसको हमने बोला कि भाई तुझे तो दस हजार मिलेंगे minimum. At the closing of the financial year profit earn fifty four thousand rupees. तो बस नेट प्रॉफिट आपका फिफ्टी फोर थाउजेंड है। इस क्वेश्चन में ट्रिक क्या है कि इस क्वेश्चन में हमने सी पार्टनर को एडमिशन दिया है। एडमिशन का मतलब क्या होता है, बेसिकली एक चैप्टर है हमारा एडमिशन ऑफ पार्टनर, तो उसमें तो हम बहुत डिटेल में इस रेशियो पे डिस्कशन करेंगे। वैसे अभी फिलहाल के लिए बता दूं, <clears throat> जब दो का रेशियो इस तरीके से होता है, थर्ड का कैसे निकालते हैं ये देख लेते हैं, ठीक है ना। हम क्या करेंगे, इसके रेशियो को तीनों का एक, इस रेशियो को पहले हम बेसिक फाइनलाइज करेंगे। अब इसके अंदर कुछ बच्चों को मैं पहले क्लियर कर दूं, डाउट हो सकता है, तो बस जो मैं रेशो बता रहा हूं वो रेशो या तो लिख के सॉल्यूशन करना है आपने, बाकी जब चैप्टर नंबर हम फोर पे आएंगे, फोर फाइव पे, तो उसके अंदर डाउट हो सकता है, ऐसा क्वेश्चन ही नहीं होगा, अभी फिलहाल हो सकता है। तो हम, हम इसको क्या करते हैं, तीनों का रेशो मान लेते हैं, लेट लेट मान लेते हैं टोटल शेयर। और भी बहुत सारे तरीके हैं, कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर हमने तो ऐसे कर लिया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो आगे प्रोसीजर होगा मैं अभी से ही आदत डाल रहा हूं। टोटल शेयर वन, टोटल का मतलब कौन है, टोटल में कौन होगा बताओ, ए प्लस बी और प्लस सी, तीनों होंगे ना टोटल में। शेयर का मतलब इनका हिस्सा। जब टोटल शेयर वन है, अगर मैं इसमें से सी का निकाल दूं तो बचेगा किसका, ए और बी का। तो मैं लिखूंगा रिमेनिंग, रिमेनिंग आफ्टर सी, सी के बाद तो टोटल वन है तो वन में से सी का निकाल दो, क्या माइनस कर दो वन बाई सिक्स। तो जो अब ये बचा एलसीएम लेंगे सिक्स तो ये आ जाएगा फाइव बाई सिक्स। तो जो ये फाइव बाई सिक्स बचा है ये किसका बचा है सर? इन दोनों का बचा है, ए और बी का। तो ए का हिस्सा क्या आएगा, ए शेयर। अब बोलेगा सर ए का और बी का ये जो फाइव बाई सिक्स है ना वो ए और प्लस बी दोनों का है, तो अलग अलग कर देते हैं। तो ए का हिस्सा होगा फाइव बाई सिक्स दोनों का है, उसमें से ए का शेयर क्या है हमारा थ्री टू, यानी three by five, fifteen by thirty. Same ऐसे बी का शेयर अगर मैं निकालूं, सी का तो पता ही है ना बच्चे, सी का सिक्स वन बाई सिक्स है वो तो वही रहेगा, तो five by six multiply by B का टू बाई, ये कितना हिस्सा लेगा इसमें से टू बाई सिक्स। देखो मैं क्या बताना चाहता हूं, जो हमारा ये फाइव बाई सिक्स बचा था, आप एग्री करते हो ना ये ए और बी बांटेंगे दोनों, ए और बी का है, तो ए का कितना है थ्री बाई फाइव और बी का अपना हिस्सा कितना है टू बाई फाइव, तो इसको मैंने बांट दिया। जैसे अगर मैं बोलूं दस रुपए को बांटो तो वैसे ही बांट दिया मैंने, तो आंसर आ गया ये टेन बाई थर्टी सिक्स। <coughs> कुछ मिस्टेक किया गया, टू बाई फाइव होगा ये, हाँ टू बाई फाइव तो थर्टी। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है हमें, देखो हमें रेशो मिल गया, ए का हमें पता है, सी का पता है, ये है, ए का पता चल गया और बी का पता चल गया। हम इस रेशो को और अच्छे से सॉल्व करके एक आ, सेम बना लेंगे। तो हमें लिखना है ए का, बी का एंड सी का। ए का फिफ्टीन बाई थर्टी, बी का टेन बाई थर्टी और सी का वन बाई सिक्स। डिनोमिनेटर में सेम करना है हर किसी के, थर्टी थर्टी तो है, यहाँ पे भी इंटू कर देते हैं फाइव से, यहाँ भी फाइव से, तो कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं। तो जो हमारा फाइनल रेशो रिजल्ट निकल के आएगा, इनका फाइनल रेशो निकल के आएगा fifteen ten and five, fifteen is to ten is to five. इसको और भी कम कर सकते हैं, कॉमन ले सकते हैं, तो थ्री टू वन ये रेशो आ गया। तो इस चौवन हजार रुपए को हमें इस रेशो में बांटना चाहिए। तो बस रेशो को थोड़ा हमने सुलझाया है यहाँ पे, ठीक है। अब बांट देते हैं ए बी एंड सी। बाकी जब रेशो वाले चैप्टर में आएंगे तो इससे रिलेटेड कम से कम बीस से पच्चीस क्वेश्चन है इसी कॉन्सेप्ट पे, तो हम करेंगे वहां अच्छे से। तो fifty four thousand divided by six, इसके हिस्से में आया सत्ताईस हजार, टू अठारह हजार, वन नाइन थाउजेंड, है ना।
अब हम बात करते हैं इसको गारंटी कितने की मिली थी, दस हजार की। किसने दी थी, कुछ नहीं बताया, तो दोनों ने दी थी भाई। दोनों किसने, इन दोनों ने मिलके दी थी। अब ये दोनों बियर करेंगे कितना, एक हजार रुपए, क्योंकि दस में से इसको नौ तो मिल ही चुका एक हजार, तो किस रेशियो में, थ्री इस टू फाइव में। तो थ्री इस टू फाइव में देखा जाए दस, अगर एक हजार को बांटते हैं तो छह सौ ये माइनस करेगा और चार सौ ये माइनस करेगा और इसमें प्लस हो जाएगा एक हजार, तो हो गए ना दस हजार। तो इसका रेशियो क्या आ जाएगा, इसका माइनस करने के बाद छब्बीस चार सौ, इसका क्या आ जाएगा सत्रह छह सौ और इसका क्या आ जाएगा पूरे दस हजार। समझे बात आपको? तो इसमें बस थोड़ा सा रेशो का ये कॉम्प्लिकेटेड था, आप एक बार दोबारा इसको प्ले करके देखें, समझ में आ जाएगा। नहीं आता तो उसकी चिंता मत करो, इस टाइप का क्वेश्चन इस चैप्टर से रिलेटेड हम नहीं, आगे हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे, पूरा चैप्टर ही है इस पे हमारा रेशो का, तो ठीक है। चलिए आप फटाफट नोट करिए, फिर हम अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। ये था हमारा 51, क्वेश्चन नंबर 51। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 52। अब क्वेश्चन में कहता है हमारा 52 में कि A and B and C तीन पार्टनर है, पीएसआर दे रखा है यहाँ पे, ए बी और सी, पीएसआर है फोर, फाइव, फोर एंड वन, ठीक है। और इसके अंदर कहता है C given guarantee minimum share of profit five thousand। बोलता है भाई सी तुम चिंता मत करो, आपको पांच हजार रुपए तो मिलेगा ही मिलेगा, फर्म को लॉस हो चाहे profit. If any would be deficiency, अगर कोई भी डेफिशिएंसी आता है तो would be borne by A and B equally. अब क्वेश्चन में कहता है अगर तुम्हें कुछ कम हुआ ना तो एक तो ए भी देगा और एक बी भी देगा, लेकिन ए और बी जो देगा वो इस रेशियो में नहीं देगा, अब वो देगा इक्वली, यानी वन इस टू वन के रेशियो में। यहाँ पे ये ट्रिक था इस क्वेश्चन में। और द प्रॉफिट फोर्टी थाउजेंड रुपीज, तो कर देता हूं, देखो फोर्टी थाउजेंड यहाँ लिखेंगे। अब यहाँ पे मैं लिख देता हूं ए बी और सी, तो फाइव फोर वन, तो ट्वेंटी थाउजेंड इसके हिस्से में आएगा, ट्वेंटी सिक्सटीन थाउजेंड इसके हिस्से में आया, टेन है ना, टेन आपका फोर्टी, चार और फोर थाउजेंड इसके हिस्से में आ जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन रेज होता है सर इसको तो गारंटी पांच का मिला था, तो हाँ मैं बोल रहा हूँ ना इसको कम पड़ गए, कितने डेफिशिएंसी आए, मिलना पांच था, मिला कितने चार, तो डेफिशिएंसी कितने का आ गया इसका, अगर चार मिल गया इसे तो डेफिशिएंसी आ गया इसका एक हजार रुपए का, जो कि एक हजार will be distribution between the C. तो एक हजार इसमें प्लस तो कर देंगे, लेकिन कौन देगा एक हजार, एक हजार देगा ए और बी, एक हजार ए और बी किस रेशियो में, फाइव इस टू फोर में नहीं देगा, फाइव इस टू फोर में नहीं देगा, किसमें, वन इस टू वन, तो वन इस टू वन यानी पांच सौ यहां से माइनस, आधा आधा पांच सौ यहां से, बस सिंपल हो गया हमारा। इसके बाद तो उन्नीस पांच सौ कर सकते हो आप, और इसको आप कर सकते हो पंद्रह पांच सौ, और इसको कर सकते हो फाइव के, ठीक है ना। इसको भी नोट करिए। 52 के बाद अब हम करेंगे 53। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 52, जो कि, अ, उम, 52 तो हो गया, 53 आप खुद करेंगे सेल्फ। यहाँ पे 16 दे रखा है, तो इसका रेशियो आप जैसे मैंने बताया सॉल्व कर लीजिए, नहीं होता तो मुझे WHATS APP पे बोलिए, मैं आपका रेशियो निकाल के दे दूंगा। 54, 54 करने से पहले मैं एक बात बता देना चाहता हूं। अब देखो ध्यान से देखना कॉन्सेप्ट को। मान लेते हैं ए, बी और सी तीन पार्टनर है। अब सी को गारंटी दिया गया 5000 का, सपोज करते हैं सी को गारंटी दिया गया 5000 को। अब interest on capital इसके हिस्से में 2000 आया, इसके हिस्से में 3000 आया, और interest on capital इसके हिस्से में मान लेते हैं 2000 आया, ठीक है। तो interest on capital मिल गया इनको, इसको मिनिमम गारंटी दिया गया 5000 का। एंड अब हमारा जो प्रॉफिट बढ़ रहा है इनमें आफ्टर interest on capital वगैरह सब करके प्रॉफिट बढ़ रहा है, इसमें 4000, 8000 और इसको 3000। मेरे क्वेश्चन का जवाब देना, इसको मिला है 3000, ये प्रॉफिट है। अब बताओ सी को जो गारंटी दिया गया था वो पूरा कंप्लीट हो गया या नहीं हुआ? इसको 3000 मिले हैं, लेकिन 2000 इंटरेस्ट के भी इसे मिले हैं। आप बताइए मुझे, ये जो 3000 इसको प्रॉफिट मिला है, मैंने इसको गारंटी कितने का दिया था? मैंने बोला भाई तुम्हें कम से कम कितना मिलना है, कम से कम 5000, तो 3 मिले इसे। वैसे तो कहोगे सर इसे 2 और मिलना चाहिए, लेकिन मैंने बोला सर इसे 2 इंटरेस्ट का भी मिल चुका है, तो हो गए ना इसके 5। आप बताओ इसको 2000 और मिलना चाहिए या हो गए 5? सोचिए इस पे। तो इसका जवाब होगा आपका कि सर इसमें ये तो बोला ही नहीं कि ये 5000 इसको किस प्रकार से मिलेगा। अगर 5000 बोलता ये कि 5000 इंक्लूडिंग इंटरेस्ट है, इंक्लूडिंग का मतलब समझ रहे हो ना आप, इंक्लूडिंग interest on capital है अगर 5000, तब तो सर टोटल इसके हिस्से में 5000 आएंगे, जिसमें से 3 प्रॉफिट के मिल गए और 2 इंटरेस्ट के मिल गए, तो हो गए जी इसके 5000। लेकिन इसके अंदर अगर बोला जाए एक्सक्लूडिंग, तो पाँच हजार इसे सिर्फ प्रॉफिट में से मिलेगा, जो interest on capital मिल गया सो मिल गया, उसको नहीं जोड़ना, जो सैलरी मिल गया मिल गया, उसको नहीं जोड़ना। तो इसे पाँच हजार अलग से, यानी इस केस के अंदर इसे दो हजार और दिया जाएगा। कुछ ना बोला जाए तो हमेशा एक्सक्लूडिंग मान के करना है आपने। तो इसी से रिलेटेड हमारा क्वेश्चन नंबर 54 है, ठीक है ना, समझ में आई बात आपको? क्वेश्चन नंबर 54, <clears throat> बाकी क्वेश्चन हम करेंगे तो और भी समझ में आएगा। क्वेश्चन 54 में कहता है A B C are partner है और इनका प्रॉफिट जो है यहाँ पे गिवन है हमें पंद्रह हजार रुपए पूरे साल का। तो तीन पार्टनर है, एक ए है, एक बी, एक सी, और प्रॉफिट जो गिवन है इसका रेशियो दे रखा है five three two, five, five three two P S R. Net profit पंद्रह हजार है तो मैं डायरेक्ट पंद्रह हजार रुपए लिख दूं। कैपिटल दे रखा है इनको एक साठ, एक और अस्सी, इसका कैपिटल एक साठ, एक लाख और अस्सी हजार है ना। कहता है interest on capital after charging interest on capital, कहता है सी को गारंटी दिया गया after charging interest on capital, बोलता है interest on capital वो प्रॉफिट में से interest on capital हटा दो, उसके बाद इसको पा-, पंद्रह हजार मिलेगा। सॉरी प्रॉफिट जो पंद्रह हजार नहीं है, तो सी का गारंटी के भाई सी तुझे पंद्रह हजार तो मिलेंगे। अब समस्या आता है सर पंद्रह हजार कैसे, interest on capital जो मिल गया सो मिल गया। कहता है गारंटी सी शेयर प्रॉफिट, जो सी का शेयर प्रॉफिट होगा आफ्टर चार्जिंग यानी interest on capital माइनस करने के बाद किसमें, प्रॉफिट में से, would be not less than fifteen thousand. The capital दे रखा था, the profit for the year ended seventy nine five hundred, profit था सेवेंटी नाइन फाइव हंड्रेड, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये कहना चाहता है कि भाई सी तुझे पंद्रह हजार तो मिलेंगे ही मिलेंगे, इंटरेस्ट मिल गया वो तेरे लिए बेनिफिट है, और कुछ भी मिल गया बेनिफिट है, तो पंद्रह तो अलग से ही मिलेंगे। P and L appropriation show करना है आपने, ठीक है। आगे देखते हैं। <coughs> देखो यहाँ पे ना मैं कई बार पी एंड एल अप्रोप्रिएशन लिख तो रहा हूँ, लेकिन आपको डेट वगैरह प्रॉपर लिखना है जो बुक के अंदर डेट गिवन है, जैसे 2019 है तो फॉर द ईयर एंडेड 2019 लिखना होगा। तो सबसे पहले interest on capital 5% से मैं आईओसी दे दूँ, ए को भी देना है, बी को भी देना है और सी को भी देना है, तो इस पे आ जाएगा आपका एक साठ पे फाइव परसेंट आठ हजार, और इस पे पांच हजार, और इस पे चार हजार। टोटल हो गया हमारा आठ हजार, पांच हजार, चार हजार, सत्रह हजार। नाउ इसके बाद हमारा जो प्रॉफिट आएगा, जो ट्रांसफर होता है, ट्रांसफर टू कैपिटल, ए के हिस्से में और बी के हिस्से में और सी के, तीन में बंटने वाला है। इसके बाद प्रॉफिट क्या आएगा बताओ, माइनस कर लेते हैं, थोड़ा स्पेस की कमी है तो कोई बात नहीं, वो तो आप मैनेज कर सकते हो। सेवेंटी नाइन फाइव हंड्रेड टोटल किया हमने, सेवेंटी नाइन फाइव हंड्रेड, इसमें से माइनस सत्रह हजार पहले करेंगे तो आगे सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड, जो कि बटेगा किसमें, तीनों में। तो सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड अगर मैं बांटूं तो इसके हिस्से में आता है इकतीस दो सौ पचास, इसके हिस्से में आता है अठारह सात सौ पचास और इसके हिस्से में आता है बारह पाँच सौ। अब समस्या आ गई ना, तुझे पंद्रह हजार बोला गया था कि देंगे सी, सी तुम्हें पंद्रह हजार दिए जाएंगे, लेकिन तुम्हें मिल रहा है बारह हजार पाँच सौ। लेकिन अगर interest on capital को अगर इसके अंदर ऐड कर दो तो सोलह हजार हो गया, लेकिन ऐड नहीं करना। अगर बोलता कि C not less than fifteen thousand including interest on capital तो, तो फिर क्वेश्चन खत्म हो गया था, लेकिन अभी बचता है भाई। अब गारंटी किसने दिया ये चेक करो आप। गारंटी जो दिया है इसने बताया नहीं, ए गारंटी कहता है कि ए गारंटी that सी, ए ने दिया है यहाँ गारंटी, तो भाई डेफिशिएंसी कितनी हो गई इसकी बारह हजार पांच सौ, पच्चीस सौ, तो ए में से माइनस करिए पच्चीस सौ, सिंपल, और यहाँ प्लस करिए पच्चीस सौ, आ गया रिजल्ट। टोटल कर लीजिए आप, तो पच्चीस सौ माइनस इकतीस दो सौ पचास, इकतीस दो सौ पचास माइनस पच्चीस सौ, इसका अट्ठाईस सात सौ पचास आ जाएगा, है ना। इस पे कोई फर्क नहीं पड़ना, इसका अठारह सात सौ पचास रहेगा और इसके पूरे पंद्रह हजार रुपए हो गए। बस क्वेश्चन कंप्लीट हो गया हमारा। इसको भी नोट करिए आप, मन लगा के करना है आपने सारे क्वेश्चन अच्छे से। क्वेश्चन 55 करेंगे, ठीक है, नोट करिए इसको भी।
क्वेश्चन नंबर है हमारा 56, कहता है थ्री चार्टेड अकाउंटेंट। तो सबसे पहले मैं बच्चे आपको बता दूं कि चार्टेड अकाउंटेंट का मतलब क्या होता है कि चार्टेड अकाउंटेंट दो तरीके से पैसे कमा सकते हैं, या तो वो जॉब करेंगे या कहीं पे प्रैक्टिस करेंगे। प्रैक्टिस इन द सेंस वो अपने खुद की फर्म खोलेंगे और लोगों का जीएसटी रिटर्न या इनकम टैक्स भरेंगे तो वहां से फीस मिलता है। तो क्वेश्चन में कहता है ए बी सी तीन पार्टनर है चार्टेड अकाउंटेंट और थ्री टू वन इनका रेशियो है, थ्री टू और वन इनका रेशियो दे रखा है। सी को बोला गया कि भाई तुम्हें पंद्रह हजार रुपए तो मिलेगा ही मिलेगा। सी को बोला गया कि तुम्हें पंद्रह हजार कम से कम तो मिलेगा, यानी सी को गारंटी किसने दिया, इन दोनों ने मिलके दिया। अब बी गिव्स गारंटी, अब मान लेते हैं कि ये फर्म है, ठीक है, आप इसको ऐसे समझिए, कुछ बच्चे गलत ले जाते हैं, काफी बच्चों का डाउट रहा होगा ये क्वेश्चन। अब ये फर्म है, फर्म ने इसको दिया गारंटी, अब बी उल्टा फर्म को दे रहा है गारंटी। देखो बी की हिम्मत तो देखो, बी फर्म को गारंटी दे रहा है। B give a guarantee effect from gross fee, बोलता है बी के भाई मैं गारंटी देता हूं, मैं तो पच्चीस हजार रुपए अपना पहले पांच साल में जब मैं अकेला था तो मैं कमाया ही करता था, अब भी मैं पांच लेके आऊंगा, चिंता क्यों कर रहे हो। कहता है B give a guarantee to the effect of gross fee earn by him for the firm shall equal to gross fee of preceding five year, पिछले पांच साल में, then carry a profession alone, जब अपना अलग से व्यवसाय चलाया करता था बी, तो विच एवरेज वर्कआउट पच्चीस हजार। बोलता है मैं पहले पच्चीस कमाता था, अब भी मैं पच्चीस दे दूंगा। तो यहाँ दो गारंटी है, फर्म दे रहा है सी को भाई तेरे को पंद्रह मिलेंगे, और बी इसको दे रहा है। The profit year जब कमाया गया तो पचहत्तर हजार रुपए का प्रॉफिट कमाया गया। Gross profit earn by B, B ने ग्रॉस प्रॉफिट अर्न किए यहाँ पे सोलह हजार। अब फंस गया बी। बी ने बोला था भाई मैं पच्चीस कमाता हूं और हमेशा पिछले पांच साल से। अब बी ने जो फर्म को गारंटी दिया, फर्म बोलता है कि भाई बी, फर्म बोलता है बी अब ये तूने क्या किया, तू तो पच्चीस बोल रहा था अपने घर से मतलब कमा के देगा, लेकिन तू कितना कमा पाया, सिर्फ सोलह हजार, तूने तो नौ हजार कम कमाए हैं। अब मैं गारंटी देता था तो मैं अपनी जेब से भर के देता था इसे, अब तूने गारंटी दिया जा अपने घर से लेके आया, तो इसमें गारंटी का अमाउंट जोड़ देंगे जो बाय किसने दिया, बी ने। कितने रुपए जोड़ देंगे, नौ हजार, एटी फोर आ गया ये। अब एटी फोर थाउजेंड बांटेंगे, समझ में आई ना आपको बात। तो यहाँ पे दो गारंटी है। अब मैं एटी फोर थाउजेंड को अगर मैं बांटता हूं तो eighty four thousand divide by three two one six into में ये आएगा बयालीस हजार, टू अट्ठाईस हजार, और ये चौदह हजार। अब मुद्दे की बात करते हैं। <coughs> अब बी अपने घर से लेके आएगा, लेकिन बी ने बोला भाई मैं अपने घर से तो लेके आऊंगा और फिर आप प्रॉफिट देना। तो बी अपने घर से लाने के बजाय क्या कहता है कि एक काम करो ना, अब मेरे हिस्से में से काट लो, अब जब मैंने गारंटी दिया है तो मुझे कम दे देना। यानी बी बोलता है कि मुझे क्या दे देना, कम दे देना। तो मैंने बोला हाँ भाई ठीक है, चलो तुम्हारे नौ हजार कट गए। क्यों कट गए? क्योंकि तुमने पहले झूठ बोला था। तो घर से तो लाना था तो इसलिए मैंने प्रॉफिट ऐड कर दिया, क्योंकि हमारा प्रॉफिट बढ़ के ये होना चाहिए। अब हमारा ये फायदा है इसलिए प्रॉफिट बढ़ गया। अब ये लेके नहीं आया अपने घर से अगर, तो हम क्या करेंगे, इसको कम दे देंगे। तो बात तो वही आ जाएगी कि तुम घर से पहले मैं इससे कहता नौ हजार लेके आओ, फिर इसको मैं कम दे देता हूँ, बात वही आ जाएगी। अट्ठाईस। अब इसकी गारंटी क्या कंप्लीट हुई, सी की बात करते हैं। बी का समझ में आया ना कि बी के मैंने नौ हजार काट लिए जो ये घर से लाता। अब सी के पंद्रह हजार मिलने थे, मिले चौदह। अब भाई सी को किसने गारंटी दिया था, पूरे फर्म ने दिया था ना। सी को जो गारंटी दिया था वो फर्म ने दिया था। तो ए और बी दोनों बियर करेंगे एक हजार रुपए, ए और बी दोनों बियर करेंगे एक हजार रुपए, तो छह सौ रुपए इसमें से माइनस हो जाएगा थ्री इस टू टू के रेशियो में, और चार सौ इसमें से माइनस हो जाएगा। समझ में आई बात आपको? तो इसके बच जाएंगे इकतालीस चार सौ, और इसके माइनस कर देते हैं एक बार। आप सब भी कमेंट में लिख दिया करो सर इसके आंसर ये आएगा अठारह छह सौ, और इसमें एक हजार प्लस, तो जी पंद्रह हजार, टोटल तो वही रहना है एटी फोर थाउजेंड। अभी और गारंटी के क्वेश्चन है, आपके मन में बहुत सारे डाउट होंगे, तो देखो मैं तो सीक्वेंस से ले रहा हूं। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 56, 57, 58, 59, 60, ऐसे कुछ क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हैं, और 61 तक है। इसको हम अगली क्लास में करेंगे। तो I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। लास्ट में जाते जाते एक मैसेज देना चाहूँगा कि आपके स्कूल अभी ओपन नहीं होंगे, स्कूल ओपन होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो आप ऑनलाइन घर पे बैठ के अच्छे से पढ़ाई करो। आपके स्कूल की टाइमिंग बढ़ने वाली है, यानी आठ बजे से लेके मे बी पॉसिबल है कि तीन या चार बजे तक हो जाए। तो अभी बैठ के पढ़ाई करो और एग्ज़ाम आपका एकदम से हो जाएगा। और उसके अंदर आपकी पहले तीन बुक्स हैं आपके पास, फर्स्ट और सेकंड बुक पूरा आ रहा है आपके फर्स्ट टर्म में, दो बुक आ रही है जिसमें सभी पहले चैप्टर में एक महीना लग गया आपको, अगर याद हो एक अप्रैल से लेके आज तक। तो, तो थोड़ा आप भी स्पीड बढ़ाओ। अब मैं भी थोड़ा थोड़ा सोचता हूँ कि आपको करवाऊँ, रेगुलर बेसिस पे क्लास हो सकती है, ठीक है। तो आप इसको नोट करिए और एंजॉय करिए आप ऑनलाइन क्लास को, और अदर स्टूडेंट को भी आप भी एंजॉय करें। Thank you so much.